हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप अपने बोर्ड एग्ज़ाम में लगे होंगे। तो मैं आपको कुछ छोटे छोटे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आई हूँ आपके लिए, जिसमें आप पूरे के पूरे नंबर आप ला सकते हैं अपने एग्ज़ाम में। तो फ्रेंड्स, मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आज की टॉपिक है जो वो है धातु यानी मेटल, अधातु नॉन मेटल और है धातु कर्म यानी मेटोलॉजी। ठीक है, मैं आपके लिए क्या लेकर आई हूँ, धातु, अधातु और धातु कर्म। ठीक है, इसकी परिभाषा और धातु अधातु में क्या अंतर होते हैं ये भी मैं बताऊंगी, और धातु और अधातु की पहचान कैसे कराई जाती है, किस तरीके से इसकी पहचान होती है ये भी मैं बताऊंगी। तो बने रहिए मेरे चैनल के साथ। तो अगर आप मेरे वीडियो पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। ओके, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ठीक है, मैं आप क्योंकि मैं आपको पूरे के पूरे आपके एग्ज़ाम में, बोर्ड एग्ज़ाम में पूरे के पूरे नंबर लाने के लिए मैं आपका हेल्प कर रही हूँ। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो जो कि आधारित है मेटल, नॉन मेटल और मेटालर्जी पे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो धातु यानी मेटल। ठीक है, तो मेटल का देखिए, धातुओं के लैटिन नामों से के अंतिम अक्षर। ठीक है, मैं इसकी पहचान बता रही हूँ कि आप धातु की पहचान कैसे करेंगे। तो जो धातुओं के, के जो लैटिन नामों के जो अंतिम अक्षर होते हैं, ठीक है, उसमें यू एम होते हैं। ठीक है, उसमें क्या लगे होते हैं, यू एम. ठीक है, जैसे मैं आपको उदाहरण के तौर पे, एग्जाम्पल के तौर पे मैं बता देती हूँ। जैसे हो गया पोटेशियम। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पोटेशियम का जो लास्ट नेम है वहाँ पे यू एम लगा है। ठीक है, क्या लगा है, यू एम. जैसे कि मैं यहाँ पे बताई कि धातुओं के जो लैटिन नामों के जो अंतिम अक्षर होते हैं उसमें यू एम लगे होते हैं, इससे हम पहचान करते हैं कि ये धातु होते हैं। ठीक है, यू एम देखिए कैल्शियम है, इसमें भी यू एम लगा है। ओके, देखिए सोडियम है, इसमें भी यू एम ही लगा है, और नाइट्रेटियम है, इसमें भी यू एम लगा है। ठीक ऐसे ही अर्जेनेटियम है, उसमें भी यू एम लगा है। ठीक, तो ये जो मैं आपके लिए ट्रिक लेकर आई थी ये है धातु का, जिसमें मैं आपको बताई हूँ कि लास्ट में अगर यू एम लगे होते हैं तो आप कोई भी कितने भी धातु हों आप इसका पहचान कर लीजिएगा कि ये धातु है। ठीक है, कोई भी रासायनिक नाम हो गया तो आप पहचान कर लोगे ना आप कि ये ये धातु है या अधातु है।
नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं, जो कि है अधातु नॉन मेटल है, ठीक है। क्या नॉन मेटल है? तो अधातुओं के अंतिम अक्षर क्या होते हैं? ई एन होते हैं, ओके। धातु में यू एम होते हैं और अधातु में ई एन होते हैं या फिर ओ एम लिखा होता है, ठीक है। अधातु में ई एन तथा ओ एम होता है और धातु में यू एम होता है, इतना ध्यान दीजिएगा, ठीक है। जैसे मैं एग्जांपल आपको बता दूं, ऑक्सीजन क्या लिखा है? ई एन है ना, ऑक्सीजन में लास्ट में क्या है? ई एन है। और कार्बन, कार्बन में ओ एन है, ओके। और हाइड्रोजन, हाइड्रोजन में ई एन है, ठीक। तो आप पहचान कर लेंगे ना आप कि धातु में यू एम लगा हो तो धातु का पहचान कर लेंगे, और अधातु में ई एन अथवा ओ एम लगा हो तो हम अधातु की पहचान कर लेंगे। हम अब धातु अधातु की पहचान देख लिए। अब हम देखेंगे धातु और जो हमारे अधातु होते हैं उसमें अंतर क्या होते हैं, ठीक है। जो धातु और अधातु है उसमें डिफरेंट क्या होता है ये देखेंगे कि दोनों एक दूसरे से भिन्न कैसे होते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखते हैं, पहले है धातु, ठीक, क्या है पहले धातु है, फिर अधातु है, ठीक। तो पहला है कि पहला इसमें अंतर क्या होता है कि जो धातु होते हैं इनका जो घनत्व होता है वो अधिक होता है, ठीक। और अधातु जो होते हैं इनका जो घनत्व होता है वो अपेक्षाकृत कम होता है, ठीक है। धातु का जो घनत्व है वो अधिक होता है और अधातु का जो घनत्व है वो किसके अपेक्षा, धातु की अपेक्षा कम होता है। और दूसरा है, ऐसे ही दूसरा है, ये विद्युत तथा ऊष्मा की सुचालक होती हैं। कौन? जो धातु होती हैं वो विद्युत ऊष्मा की सुचालक होती हैं। और अधातु में ठीक उसी का उल्टा कर दीजिएगा, ये विद्युत ऊष्मा की कुचालक होती हैं, ठीक है। अधातु जो होते हैं वो सुचालक होते हैं, तो अधातु जो होते हैं वो कुचालक होते हैं, ठीक है। जो मैं टॉपिक बता रही हूँ आपको, ये टॉपिक बहुत ही वेरी वेरी मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। ये हमेशा हर एग्जाम में पूछता रहता है कि धातु और अधातु में क्या अंतर होता है बताइए, ठीक है। ये पूरे ही लो क्लास से ही चले आता है कि धातु और अधातु में क्या अंतर होता है। तो धातु का तीसरा देखते हैं कि तीसरा क्या अंतर होता है। जो धातुएं साधारण ताप पर ठोस होती हैं, ठीक है, जो धातुएं होती हैं वो साधारण ताप पे ठोस होती हैं, और जो अधातुएं होती हैं वो ठोस, द्रव तथा गैस तीनों अवस्था में पाई जाती है, ठीक है। अधातु जो होती है वो ठोस, द्रव, गैस तीनों अवस्था में पाई जाती है, लेकिन जो धातु होती है वो साधारण ताप पर तो ठोस तो होती हैं, लेकिन जब मैं उदाहरण के तौर पे बता देती हूँ, जैसे सोडियम, पोटेशियम, केवल पारा ठोस के रूप में नहीं पाया जाता है, ठीक, बाकी सब रूपों में पाया जाता है। जो धातुएं होती हैं सोडियम, पोटेशियम, वो केवल पारा उनकी जो होती है वो ठोस के रूप में नहीं पाया जाता है, बाकी हर अवस्था में पाया जाता है, ठीक। और जो अधातु होती हैं, मैं बता चुकी कि अधातुएं ठोस, द्रव तथा गैस तीनों अवस्था में पाई जाती हैं। ओके, कंफर्म हुआ। चौथा अंतर आता है, ठीक है, कि इनमें धात्विक चमक पाई जाती है। जो धातु होती है ना वो बहुत ज़्यादा चमकदार होती हैं, ठीक है, वो बहुत ही लाइटनेस होती हैं, तो इसमें जो धात्विक होती है वो चमक पाई जाती है, और जो अधातु होती हैं यह चमक नहीं पाई जाती है। अधातु में चमक बिल्कुल नहीं पाया जाता है, और जो धातु होती है वो बहुत ही चमकदार और खूबसूरत होती हैं, और इस ये जो होती हैं इसमें चमक नहीं पाई जाती है, ठीक है। और धातु का पांचवा देख लेते हैं अंतर क्या है कि धातुएं अम्लों से क्रिया करके हाइड्रोजन मुक्त करती हैं, ठीक है। जो धातुएं होती हैं वो अम्लों से क्रिया करके हाइड्रोजन को मुक्त करती हैं, ठीक है। जैसे two N A plus two H C L हो गया, तो क्रिया करती हैं तो two N A C L बनता है, two N A C L क्रिया हो रहा है यहाँ पे, और बचा क्या एच टू, ठीक है, क्या बचा एच टू बचा, हाइड्रोजन बचा, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे मुक्त कर रही है ना, ऊपर जा रहा है, तो जो धातुएं होती है अम्लों से क्रिया करके हाइड्रोजन मुक्त करती हैं, और जो अधातु में क्या अंतर होता है, ठीक, ये तो धातु का रहा, अभी अधातु का देख लीजिए। अधातुएं अम्लों से क्रिया करके हाइड्रोजन विस्थापित नहीं करती हैं, ठीक है, ये तो विस्थापित करती है, लेकिन ये जो अधातु होते हैं वो अम्लों से क्रिया तो करते हैं हाइड्रोजन का, लेकिन वो विस्थापित नहीं करती हैं। छठे नंबर पे आता है धातु का डिफरेंट कि ये धातु आघातवर्धनीय तथा तन्य होती हैं, ठीक है। जो धातु होती हैं वो आघातवर्धनीय तथा तन्य होती हैं, और जो अधातु होती हैं ये साधारणतया भंगुर होती हैं, ठीक है। अधातु हमेशा भंगुर होती हैं और ये तन्य होती हैं। सातवां है धातु में धातुओं के ऑक्साइड जल में घुलकर क्षार देते हैं, ठीक है। क्या है, जो सातवां डिफरेंट है धातु का, तो धातुओं के ऑक्साइड जल में घुलकर क्षार देते हैं, अर्थात इनके ऑक्साइड क्षारीय होते हैं। क्या होते हैं? क्षारीय। जैसे N A two O, S A O, ठीक है, तो इत्यादि होते हैं। तो यहाँ पे देखिए क्रिया करा रहे हैं, सी ए ओ का जब क्रिया कराएंगे एच टू ओ जल में तो क्या बनता है? सी ए ओ एच टू, ठीक है। और एन ए टू ओ का अगर एच टू ओ में जल में कराते हैं तो two N A O H प्राप्त होता है, ठीक है। और देखिए अधातु में क्या होता है कि अधातुओं के ऑक्साइड जल में घुलकर अम्ल देते हैं। जो अधातुओं के ऑक्साइड होते हैं वो क्या करते हैं कि जल में घुलकर वो अम्ल देते हैं, अर्थात इनके ऑक्साइड अम्लीय होते हैं। जैसे जैसे P two O five, C O two, ठीक है, इत्यादि होते हैं। देखिए यहाँ पे क्रिया भी कराया है, P two O five plus three H two O का क्रिया कराया है तो प्राप्त हुआ है two H three P O four, okay. और C O two carbon dioxide से क्रिया कराया है जल का एच टू ओ का, तो H two C O three बना है, ठीक है। तो ये रहा धातु अधातु में डिफरेंट, ओके। धातु और धातु का डिफरेंट आता है आठवां, आठवें नंबर पे हम लोग आगे। तो विद्युत अपघटन में धातुएं कैथोड पर प्राप्त होती हैं, ठीक है। जो विद्युत अपघटन में जो धातुएं होती हैं वो कैथोड पर प्राप्त होती हैं और विद्युत अपघटन में से जो एनोड पर प्राप्त होती हैं, ठीक है। जो विद्युत अपघटन होता है इसी का जो मैं धातु आपको बताऊंगी, ठीक है, ठीक आप उसका अपोजिट कर दीजिएगा, जरूर वो अधातु बन जाएगा। तो धातुएं कैथोड पर होती हैं तो ये, ये एनोड पर होती हैं, ठीक। अब नौवां है कि धातुएं पारे के साथ घुलकर अमलगम बनाती हैं, ठीक है। जो धातुएं होती हैं वो पारे के साथ घुलकर अमलगम बनाती हैं और ये पारे अविलेय होते हैं। धातु अधातु में क्या होते हैं कि इनके पारे अविलेय होती हैं। जो सबसे लास्ट आता है, धातु का सबसे लास्ट को आता है डिफरेंट, इनमें मुक्त इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं, ठीक है। इनमें क्या पाए जाते हैं? इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं धातु में। और अधातु क्या करते हैं कि इनमें मुक्त इलेक्ट्रॉन नहीं पाए जाते हैं। इसमें जो स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं धातु में, अधातु में क्या होता है कि इसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन नहीं पाए जाते हैं। तो फ्रेंड्स, स्टूडेंट्स, आपका ये रहा धातु और अधातु में अंतर रहा, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ सब्सक्राइब किए बिना कहीं मत जाइएगा और नेक्स्ट वीडियो के साथ बने रहिए मेरे साथ। तब तक के लिए बाय बाय।